नमस्कार मैं हूँ सैप खान और आप देख रहे हैं एचे नियूज आईए नज़े डालते हैं आज की एक खास खबर पर महराष्टर में 12 जाओ का इसरी के पेपर होने की खबर सामने आई है के मिश्ट्री का पेपर आउट हुआ है कई विध्यार्ठियों को फोन पर क्वेस्चेन पेपर के सवाल बता दिये गए इस वजह से वे एक्जामिनेशन सेंटर पर देड़ से पहुचे थे इस मामले में मुंबई की विले पाले पुलिस ने मालाड स्थित एक प्राइवेट कोचिंग क्लास के टीचर को ग्रफतार कर लिया है वही वर्सा गायकवाड ने इस खबर को महज अफवा बताया है वर्सा गायकवाड ने इस संबंद में एक ट्वीट किया और विधान परिसद में भी सफाई दी है वही वर्सा गायकवाड ने कहा है सनीवार को हुई बारवी की केमिश्ट्री की परिक्षा का क्वेश्चन पेपर लीक नहीं हुआ वर्सा गायकवाड ने विधान परिसद में दी गई अपनी सफाई में कहा सनिवार 12 तारीक को केमिश्ट्री का पेपर लिख होने की खबर में कोई सच्चाई नहीं है पेपर लिखने की सुरुवात साड़े 10 बजे होती है लेकिन इससे 10 मिनट पहले प्रेस्न पत्र पढ़ने के लिए वित्रित किये जाते हैं ऐसे में 10 बचकर 24 मिनट पर विले पालने के एक परिक्षा केंद्र के एक छात्रा के मोबाइल फोन से पेपर वाट्सप में भेजा गया उसके बाद यह सर्कुलेट हुआ चुंकि यह 10 बचकर 20 मिनट के बाद सर्कुलेट हुआ है इसलिए यहां कहना है कि पेपल लीख हुआ गलत है इसमें कोई तथ्य नहीं है हाँ वाटसप से इसे परिक्षा के दर्मियान सरकुलेट किया जाना गलत है और इसके लिए मुंबई की विलेपाले पुलिस उचित कारवाई कर रही है वही विलेपाले सीनियर पियाई ने बताया कि विलेपाले के एक परिक्षा सेंटर पर 20 मिनट से लेट पहुची इसलिए टीचर ने छात्रा की जाच परताल की तो छात्रा के पास केमेश्ट्री का पेपर और उसका उत्तर प्रति प्राप्त हुई जिसको उसके ट्यूसन कर लिया और आगे की जाच कर रही है पेस है मुंबई की यहां एक रिपोर्ट वो सेंटर में लड़की बीस में डिर से आगे इसलिए उदर टीचर को सब्सक्राइब कर लेड़ हो गया तो चेक किया तो मोबाल में केमिस्ट्री का पेपर मिला और उसके आंसर भी मिले में इसलिए इसके वेशे सब वाक्यात हूगया है इसके इंक्वारी की तो लड़की बोली हूंकि जो लास्टीचर है मैं प्रावट सटीचर क्रों मुक्रिश एद्ध उनने उनको पेपर हो सेट किया वाट्सप के ऊपर इसलिए मुक्रिश चाह को आइस किया है उट forts никаких को झाल झाल